हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं कहने वाला हूँ N C H M C T joint entrance exam के 2015 में पूछा गया प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन में दिया है the sides of a triangle are 9 centimetre, 10 centimetre, 11 centimetre. If the smallest side of similar triangle is 18 centimetre, what is the perimeter of this triangle. तो यहाँ पर दो triangle हैं और एक triangle की तीनों साइड हमें गिवन है और जो दूसरा triangle है उसकी एक साइड हमें गिवन है और ये बताया हुआ है कि ये दोनों triangle एक दूसरे के सिमिलर हैं। तो जो दूसरा triangle है उसका हमें पैरामीटर निकालना है। तो यहाँ पर मैं रफली बना लेता हूँ दो ट्रायंगल्स। जैसे कि पहला triangle मैंने बना लिया कि ये ए बी सी है और एक दूसरा triangle मैंने यहाँ बना लिया कि ये डी ई एफ है। अब इनके मेजरमेंट मैं लिख लेता हूँ, जैसे कि यहाँ से शुरू करता हूँ, 9 सेंटीमीटर बी सी हो गया, ए सी यहाँ 10 सेंटीमीटर ले लिया मैंने और ये 11 सेंटीमीटर ले लिया। उसके बाद इन्होंने ये कहा था कि जो स्मॉलेस्ट साइड है similar triangle की वो 18 है। तो यहाँ पर देखिए इसमें स्मॉलेस्ट साइड कौन सी है, बी सी है ना, तो इसलिए इसकी ई एफ है, तो ई एफ स्मॉलेस्ट होगी। तो यहाँ पर मैं इसको लिख सकता हूँ कि ये 18 सेंटीमीटर है। यहाँ पर मुझे डी ई और डी एफ दोनों ही नहीं मालूम है, तो मैं इसको मान लेता हूँ कि लेट डी ई यहाँ पर मैं एक्स ले लेता हूँ और डी एफ को मैं यहाँ ले लेता हूँ वाई। अब देखिए जैसे कि हम जानते हैं कि जब दो triangle एक दूसरे के सिमिलर होते हैं तो उनकी साइड प्रोपोर्शनल होती हैं। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ कि triangle A B C similar है triangle डी ई एफ के। तो जब ये दोनों सिमिलर हैं तो इनकी साइड प्रोपोर्शनल होंगी। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ, यहाँ पे देखिए ए बी जो है वो डी ई के कॉरस्पॉन्डिंग होगी, ठीक है, और बी सी जो है वो ई एफ के कॉरस्पॉन्डिंग होगी, ए सी जो है वो डी एफ के कॉरस्पॉन्डिंग होगी। तो जब दोनों triangle सिमिलर हैं तो उनकी कॉरस्पॉन्डिंग साइड प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ पर लिखा जा सकता है कि ए बी अपॉन में ए बी के कॉरस्पॉन्डिंग है डी ई, तो यहाँ डी ई लिखेंगे, इक्वल टू बी सी, इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड है यहाँ पर ई एफ, इक्वल टू यहाँ पर है ए सी, ए सी के कॉरस्पॉन्डिंग साइड है यहाँ डी एफ। इसका रीज़न मैं यहाँ लिख लेता हूँ ब्रैकेट में। देखिए मैंने ये लिख लिया है, इसका रीज़न क्या है। अब यहाँ पर हम पुट करेंगे मेजरमेंट को, तो देखिए ए बी यहाँ पर 11 है तो मैं यहाँ 11 लिख सकता हूँ, और डी ई यहाँ पर देखें तो यहाँ डी ई को देखिए मैंने यहाँ पर एक्स माना था तो यहाँ पर मैं एक्स लिखूंगा, is equal to B C 9 है और ई एफ यहाँ पर 18 है, तो यहाँ 18 पुट की जाएगी, इक्वल टू ए सी यहाँ देखें तो 10 है और डी एफ जो है यहाँ हमने ले ली थी y, तो मैं यहाँ y लिख लूँगा। अब यहाँ पर इसको हम सॉल्व करेंगे और x और y की वैल्यू को निकालेंगे, और जब हमारी x और y की वैल्यू आ जाएगी तो देखिए यहाँ पर ये x है हमारा, ये y है। जब x और y की वैल्यू आएगी तो हम ईजिली इसका पैरामीटर निकाल सकते हैं, क्योंकि साइडों का जो सम होता है वो पैरामीटर के इक्वल होता है, यानी कि x plus y plus eighteen जो है वो इसका पैरामीटर होगा triangle DEF का। अब मैं इन दोनों को ले लेता हूँ सबसे पहले, तो इस इन दोनों को अगर हम देखें तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ आएगा nine multiply x equal to eighteen multiply eleven, ठीक है, इन दोनों के अकॉर्डिंग तो x equal to eighteen multiply eleven on में नाइन, तो नाइन से एटीन कट गया टू जा पे, तो इस तरह से ये आ जाता है ट्वेंटी टू। x जो है यहाँ पर आ गया है हमारा ट्वेंटी टू। अब इसी तरह से हम y निकालेंगे, तो y के लिए मैं इन दोनों को ले लेता हूँ, यहाँ पर मैं लिख लूँगा, दोबारा से लिख लेता हूँ उसको, नाइन अपॉन में एटीन यहाँ इक्वल है टेन अपॉन में y के, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो nine multiply y equal to ten multiply eighteen. अब ये जो नाइन है ये अपॉन में आ जाएगा, तो टेन मल्टीप्लाई एटीन अपॉन में नाइन, तो नाइन से एटीन कट गया टू जा पे, तो इस तरह से टेन टू जा ट्वेंटी, तो इस तरह से y की वैल्यू जो है वो ट्वेंटी आ जाती है। अब देखिए अब हमें निकालना है इसका पैरामीटर DEF का, तो हम यहाँ लिखेंगे कि perimeter of triangle DEF is equal to DE plus EF plus DF, यानी कि तीनों साइड का सम होगा। अब DE हमने देखिए शुरू में ही माना था x है, तो ये हमारा x है, EF यहाँ पर हमें गिवन है 18 और DF हमने y माना था, और x और y की वैल्यू को हम पुट कर लेंगे यहाँ पर। X जो है ये मेरा 22 है, ये 18 मालूम ही है हमें EF, और y जो है अभी हमारा निकला है 20। तो यहाँ पर तीनों को अगर मैं ऐड कर लेता हूँ तो मेरा आंसर आ जाता है 60। तो 60 सेंटीमीटर जो है वो पैरामीटर निकाला है हमारा DEF triangle का। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो इसी तरह के और क्वेश्चन NCHMCT-JEE के ऑलरेडी अपलोड हैं, तो आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।